Sultanpur में एक ब्लास्ट की वजह से एक घर मैदान बन चुका है। मेरे पीछे अगर तस्वीर देखेंगे, ये वो घर है जहां पर यहाँ तीन रूम हुआ करते थे। एक रूम यहाँ थे, एक रूम वहाँ थे, बीच में आंगन था, लेकिन अब ये रूम नहीं रहा है। ये वह घर का आगे का हिस्सा है जो हमने भी आपको पीछे तस्वीरों में दिखाई है और ये वही घर है जो पीछे से नक्शा बदल चुका है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि जो ये अपडेट है, जिनका ये घर था वो सामने इनकी दुकान थी, वो चाय की गुमटी थी, यहीं पर अपना जीवन यापन करते थे बिता के। और इनके जो पुत्र थे वो दो पुत्र बाहर रहते हैं, लेकिन इसमें जो जिनकी मृत्यु हुई है वो उनका एक पुत्र थे और उनकी एक बहू थी, यानी वो हस्बैंड वाइफ की अब अस्पताल में मौत हो चुकी है, लेकिन एक अस्पताल में जो है इलाज चल रहा है। ये उनका परिवार है। घर वालों का इस घटना के बाद रो रो कर बुरा हाल है, लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरह से इस ब्लास्ट के बाद पूरे गांव में हड़कंप मचा हुआ है इस घटना के बाद, यह एक सुल्तानपुर की दिल दहला देने वाली वारदात है। अब मैं आपको बताऊं कि इस घर में ज़्यादा सदस्य नहीं रहे हैं, क्योंकि वो अपना जो जीवन यापन करते थे इसी गुमटी पे अपना जीवन यापन कर लेते थे। उनके बच्चे बाहर रहते थे, अपना जो है कमाई अजाई करके अपनी जीवन यापन वो भी करते थे। ये उनका परिवार है। यहाँ पर परिवार का कोई है? कौन है यहाँ पर परिवार का कोई है? हट जाइए, हटो बाबू, हटो, आ जाइए, आराम से, आराम से उठिए, आराम से। क्या नाम है आपका?
नाजमा।
आ, ये जो घटना हुई है ये कब हुई है? आप लोग कैमरे से हटो, कैमरे से हटो आप लोग।
चार बजे।
कल चार बजे हुई है। अच्छा, और जो मृतक हैं वो कौन थे आपके?
दो पतुआ है, एक एक लड़का है।
हम्म। अच्छा, जिस समय ये घटना हुई है चाची, उस समय घर में कौन कौन था?
तीन आदमी रहे।
हम्म।
जौने जौने घटना भया है वो नहीं नहीं रहे।
अच्छा, आ, आप कौन है घर की?
घर के सामने के सबके सास ही
सास है, यानी आप माता जी हैं। आ, कितने बच्चे हैं आपके?
हमें छः लड़का हैं, दो लड़की।
जो मृतक है, जो जिसकी मौत हुई है, कितने नंबर का लड़का था आपका?
मौत केहू के नहीं भई है।
इसमें मृतक नहीं हुई है?
नहीं।
अपडेट तो यही दी जा रही है।
नहीं। मौत केहू के नहीं।
फिलहाल ये इस घटना के बाद निशब्द हूँ, कुछ बोला नहीं जा सकता है, क्योंकि ये जो दुकान है चाची, बाहर आपकी ही दुकान है, इसी पे रह के जीवन यापन करते थे बकरी दीजी, है ना?
हाँ।
इस घटना के बाद पूरा परिवार सदमे में है, गांव वालों के लोग यहां पर मौजूद हैं और कहीं ना कहीं ये एक बहुत ही बड़ी घटना है, लेकिन परिवार वाले बेसुध हैं, परिवार वालों की हालत बिल्कुल बोलने लायक नहीं है। एक गांव के जो लोग होते हैं, क्या सिलेंडर फटने की वजह से एक मकान पूरा मैदान बन गया। इस घटना में दो लोगों की जान जा चुकी है और एक व्यक्ति, एक यानी एक और अस्पताल में मौत और जीवन के बीच संघर्ष कर रहा है। मैं आपको बताऊँ कि इस गाँव का नाम है Saraiya पूरे बिसेन गाँव और इसी गांव में सिलेंडर फटने की वजह से एक बहुत ही बड़ा धमाका हुआ। धमाका इतनी तेज़ था कि पूरा मोहल्ला दहल गया और इस मोहल्ला दहलने के बाद मेरे पीछे अगर आप फ्रेम में देखेंगे, ये वह घर है। अब ये घर घर की तरह नहीं रहा, ये खंडर बन चुका है। पूरा दीवार काला हो चुका है। घर की अलमारियाँ, घर के जो बेड, फ्रिज वगैरह जो भी घर की गृहस्थियाँ थी, सब मलबे में अभी भी दबे हुए हैं। इस मलबे में ये तो सामान जो दबे हैं दबे हैं, लेकिन कल इस घटना में इस मलबे में तीन लोग दबे हुए थे, जिसमें दो लोगों की मौत हो चुकी है और एक लोग अभी अस्पताल में मौत और संघर्ष के बीच अपना मौत और जीवन के बीच अपना संघर्ष चालू रखे हैं, यानी कहें कि संघर्ष लड़ रहे हैं। देखिए ये बक्सा है और ये घर की कुर्सियां वगैरह, सोफा है, सब जल के खाक हो चुका है। पूरा छत ज़मीन पर ढह चुका है और ये सारे उनके घर की गृहस्थी यानी बर्तन, सिलेंडर, वो देखिए गैस चूल्हा भी सामने आपको दिख रहा होगा। हालांकि फॉरेंसिक रिपोर्ट के अनुसार जो बयान सोशल मीडिया पर अधिकारियों के आए हैं, ये सिलेंडर फटने की वजह से ही ये घटना बताई जा रही है। अभी हम आपको वो बयान सुनवाएंगे, लेकिन इस घटना के बाद यह गांव पूरा सदमे में फैला हुआ है। गांव के आसपास के जो लोग थे वो घर खाली करके दूर मैदान में भाग गए थे इस घटना के बाद, कहीं ऐसा ना हो कि कोई बहुत बड़ा धमाका होने वाला है, क्योंकि मिली जानकारी के अनुसार इस घर में जो व्यक्ति रहता था वो पटाखा कारोबारी था, ऐसा लोग कह रहे हैं। लेकिन इस घटना को सिलेंडर के धमाके से जोड़ के देखा जा रहा है। और मगर तस्वीरों की बात करता हूं तो इस घर में अब कोई नहीं रहा है, क्योंकि जो मृतक हैं, जो इस घर के जिम्मेदार हैं, उनके छः पुत्र हैं और उनका नाम है बकरीदी। बकरीदी के छः पुत्र हैं, लेकिन बकरीदी के जो बेटे थे और उनकी जो बहू थी अब इस दुनिया में नहीं रही हैं, लेकिन एक बहू अभी भी अस्पताल में जंग लड़ रही है। और कहीं ना कहीं इस घटना के बाद पूरा गाँव सदमे में पड़ा हुआ है। लेकिन ये सुल्तानपुर की इतनी भयानक और इतनी धमाकेदार जो घटना थी, पूरा गाँव हिल गया है। हालांकि सुल्तानपुर में अभी तक मैंने इससे बड़ी कोई घटना तो नहीं देखी है, जिस तरह से पूरा छत गिर करके पूरा मैदान बन चुका है। गांव वालों की सहयोग से, गांव वालों की सहयोग से जो यहाँ पर मतलब जो इसके अंदर मलबे में दबे हुए थे उस घटना के समय, हालांकि जेसीबी वगैरह डायल एक सौ बारह सबको फ़ोन कर दिया गया, लेकिन उससे पहले गांव वालों ने अपनी सूझबूझ के अनुसार इस मलबे में जो दबे थे उनको बाहर निकाला और आनन फानन में जिला अस्पताल गांव का बताया जा रहा है मामला। गांव वालों की भीड़ लगी है, लेकिन जब यहाँ पर ब्लास्ट हुआ था तो गांव वाले जो है इकट्ठा हुए थे। क्या नाम है आपका?
मोहम्मद शाहिद।
मोहम्मद शाहिद, यहीं के रहने वाले हैं ये कोटिया के।
जी। कोट कोटिया कोटिया।
ये जब आप गांव के ही हैं ना? यहीं के।
जी।
जब ये ब्लास्ट हुआ था तब आप लोगों को जानकारी थी, आप आए थे?
आए थे शाम में।
शाम में आए थे।
जी।
हम्म?
जी।
अच्छा ये बताइए, ये जिस तरह से ब्लास्ट हु, ब्लास्ट हुआ है, इसमें इस घर में सदस्य को आप जानते थे?
जी।
कौन कौन था?
बकरीदी भाई थे, उनकी वाइफ थी और मेहंदी था और उनकी जो पत्नी थी और बच्चे थे।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
मेहंदी को आप जानते थे, बातचीत होती थी?
नहीं, बातचीत नहीं होती थी।
सऊदीया में है वो।
हम्म।
अच्छा, ये बताइए, इस घर में जो सदस्य थे, इसमें जो कितने लोग रहते, कितने लोग रहते थे परिवार?
छः लोग अभी रहते थे।
हम्म।
हम्म।
ब्लास्ट की आवाज़ सुन के आप आए हैं?
जी।
जब आप आए हैं तो ये घर जैसे पहले था वैसे था?
नहीं नहीं नहीं, सब वही बिखरा हुआ था।
हम्म।
हम्म, सब इधर उधर पड़ा हुआ था, बिखरा हुआ।
सुल्तानपुर में ऐसी कभी और भी घटना देखी थी?
नहीं, कभी नहीं देखी थी।
अच्छा, लोग कह रहे हैं कि ये पटाखा व्यवसायी थे, इस वजह से घटना हुई है या फिर सिलेंडर फटा है, आप लोगों को क्या लगता है?
नहीं, सिलेंडर की वजह से दिख रहा है।
अच्छा, सिलेंडर की वजह से।
जी।
आ, मैं आपसे जानना चाहूँगा, जिस तरह से ये ब्लास्ट हुआ है, पूरा मोहल्ला इकट्ठा है, मैंने आपको तस्वीरों में भी दिखाई, क्या लगता है ये जो ब्लास्ट हुआ है ये आ, सिलेंडर है या फिर कोई विस्फोटक सामग्री?
नहीं, शा, शाम को ये घटना घटी थी लगभग साढ़े चार चार के आसपास में।
हम्म।
तो हमारे गांव में, बाजू वाले गांव में, हम लोग का गांव पड़ता है कोटिया, ये सरैया जो क्षेत्र स्थल है, घटना स्थल है, सरैया पूरे बिसेन में आता है।
हम्म। हम्म।
तो हम लोग के गांव में शादी थी, सारे गांव वाले जितने भी यंग जनरेशन थे वहीं पे थे।
अच्छा।
लेकिन हम लोग को सूचना मिली कि बकरीदी चाचा के घर में सिलेंडर की वजह से विस्फोट हुआ है, उनकी छतें और दीवारें जो है गिर गई है, धराशायी हो गई है।
हम्म। अच्छा। अच्छा।
और हम लोग आए आनन फानन में किसी तरह से, तो उनकी दो बहुएं जो है दीवार और छत के मलबे के नीचे दबे हुए थे।
हम्म। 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 अच्छा, उसी के अंदर दब गए थे।
हाँ, मलबे के नीचे दबे गए, दबे हुए थे।
हम्म।
तो मैंने एक रायापुर इसी क्षेत्र के अंतर्गत आता है, तो इकबाल भाई जेसीबी वाले को सूचना दिया, तो आनन फानन में अपनी जेसीबी यहाँ पे भेजे।
अच्छा। अच्छा। हम्म।
उसके पहले ही गांव के, दोनों गांव के, कोटिया और सरैया पूरे बिसेन के दोनों गांव के युवाओं ने छत को अपनी कठिन परिश्रम से हटा करके जो भी महिलाएं थी पीड़ित दबे हुए थे उनको निकाला गया।
हम्म।
और आनन फानन में ग्राम सभा के प्रधान प्रतिनिधि एम के तिवारी थे, उनको सूचना दी गई, वो भी मौके पे आए और और आ चुके थे, और थाना प्रशासन कोड़वार भी आ चुके थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इन लोग की मदद से सभी गांव वालों के सहयोग से एम्बुलेंस को बुलाया गया। उसके बाद में
अच्छा, मैं आपसे जानना चाहूँगा, जब ये घटना हुई है तो इस घटना में जो लोग छत के नीचे दबे थे, गांव वालों ने मिलकर छत को हटाया है खुद?
हाँ, ये जो ये जो मलबा दिख रहा है पूरा, ये मलबा जो है घर के अंदर था।
हम्म। हम्म।
ये मलबा छत का, जो छत का एरिया है और दीवार है, ये पूरा पूरा एरिया जो है घर पे ही जमींदोज हो गया।
अच्छा। हम्म। मतलब ऐसे ढह गया था पूरा नीचे।
हाँ, ऐसे जमींदोज हो गया था।
हम्म।
तो सभी लोगों ने कठिन परिश्रम से उसको हटाया और जो महिलाएं थी दबी हुई थी उनको निकाला गया था।
महिलाएं दबी हुई थी, मैं आपसे जानना चाहूँगा, हट जा, जो महिलाएं दबी हुई,
इंसानियत के नाते भी हम बिल्कुल किसी की मदद ना कर सकें, ऐसा जीवन किस काम का।
जिस तरह से ब्लास्ट हुआ है, जिस तरह से ये पूरा मकान उड़ गया है, जिसमें पूरा छत उड़ उड़ता दिखाई दिया है,
नहीं, छत नहीं उड़ा है ऐसे, मतलब आप इस तरह इसको इस तरह कवरेज करेंगे तो आप इसको मतलब आप दूसरी तरह दिखाएंगे ना। आप ब्लास्ट ब्लास्ट जो हुआ तो उसके कारण दीवार गिरी, बात समझिए, किसी चीज़ के बगल अगर ब्लास्ट होगा तो दीवार गिरेगी, दीवार गिरी।
तो वो तो ब्लास्ट तो बड़ा भयानक हुआ है ना। हम्म। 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 आपको क्या लगता है वो सिलेंडर था या फिर जैसे खबरें चल रही है कि पटाखा व्यवसायी थे?
सर सिलेंडर सिलेंडर था, जो है फॉरेंसिक टीम आई है, हमारे यहाँ के बड़े बड़े जो है अधिकारी लोग आए हैं, एसपी साहब जो है डी एडिशनल डीडीपी जी पूरी जांच करके ले गई है।
हम्म हम्म पूरी फॉरेंसिक टीम जांच की आई।
जो है जो है सिलेंडर का सामान जो है कई जगहों से उन्होंने बरामद किया और पुलिस ने बहुत पुलिस ने भी जो है उस चीज़ को बहुत जब भी पहुंची एक सौ बारह पहुंची, वो सब तो जो है मरीजों को लाद के जो है गाड़ी से भेज दिया गया।
अच्छा। हम्म यानी आप लोगों का कहने के साफ तौर पर यह कि सिलेंडर फटा है यहाँ पर, है ना?
जी, यहाँ सिलेंडर फंसा फटा जो है सर, तो उसके कारण दीवार गिरी, दीवार के कारण जो है छत जो है डाउन हो गई, उसके कारण आदमी दबे क्योंकि घर में थे वो निश्चित थे, हैं जो हमें जो है मौके पे आ गए।
हम्म अच्छा। हम्म ये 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 फिलहाल ये फिलहाल जांच का विषय है, सिलेंडर फटा है या फिर जो है कोई विस्फोटक सामग्री थी उससे विस्फोट हुआ है, इस पर हर पहलू पर जांच की जा रही है और हर पहलू पर जांच होने के बाद ये रिपोर्ट के अनुसार उसके बाद पुष्टि होगी कि किस तरीके का धमाका हुआ है। लेकिन फिलहाल एक बार आप धमाके की तस्वीर फिर से देखिए, गांव वालों का ऐसा ही कहना है कि यहाँ पर सिलेंडर विस्फोट हुआ।
ये जेसीबी जेसीबी ने इसको यहाँ इस साइड किया है, ये सब फैलाया उसी ने सामान।
अच्छा, यानी ये पूरा ढह गया था एक तरफ, उसको जेसीबी ने जब आ, मलबे को हटाया गया तब उसके बाद क्षेत्र पूरा फैल गया है।
हाँ जी, पहले हाँ जी हटाया जी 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 हाँ फैलाया गया ना कि कोई और तो नहीं दब गया, क्योंकि दो बच्चे थे, दो बच्चे पहले जो है ये है कि वो बच गए थे उस साइड से।
हम्म। अभी मुझे ये बताइए कि अभी इनके घर घर, घर में कौन कौन बचा है?
खाली इनकी दादी जी हैं जो कि बहुत ही मैं कहूँगा कल से वो बहुत पीड़ित हैं अब।
हम्म मतलब सदमे में है इस घटना के बाद।
जी बिल्कुल, जो है किसी घर में ऐसी घटनाएं होंगी सर तो वो सदमे में जा सकता है।
डेड बॉडी घर पर ही है,
नहीं सर, अभी मोर्चरी में है, बट हो सकता है कि क्योंकि हम लोग जो है पता चल रहा है कि मिट्टी देने का जो है प्लान है फिर।
मोर्चरी में है। डेड बॉडी अभी मोर्चरी में है और लेकिन मैं मैं फिर आपसे ये कहूँगा कि जांच का विषय, लेकिन एक बार आप तस्वीरों में देखिए, ये सुल्तानपुर का एक ग्रामीण क्षेत्र है और ये अलीगंज थाने के अंतर्गत आता है। जिस तरह से विस्फोट हुआ है, विस्फोट होने के बाद लोगों का कहना है कि ये सिलेंडर का ही विस्फोट है। ये जांच का विषय है, आप कैमरे पर्सन से बने रहिए। लेकिन अभी अब चल के परिवार वालों से भी बात करते हैं क्या घटना हुई। हाँ, स्क्रीन पर फ्रेम पर आपको तस्वीरें चले जरूर चल रही होगी और इस संबंध में जो अधिकारियों के बयान आए हैं हम आपको बयान भी सुनवाएंगे।